दोस्तों, आक्टिंग की दुनिया की सुपस्टार नेहा ककर वरतमान में अपनी शादी की खबरों को लेकर काफी सुर्ख्यों में बनी हुई है जिन्होंने 24 अक्टूबर 2020 को अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड यानि के रोहन पेसिंग के साथ साथ फेरे लेकर अपना घर बसा लिया है लेकिन नेहा जितनी ज्यादा अपनी प्रफेशनल लाइफ को लेकर सुर्ख्यों में रहती है ना उतनी ही अपनी परसनल लाइफ को लेकर भी लाइम लाइट में बनी ही रहती है यूँ तो बॉलिवूट के कई स्टार्स नेहा ककड के करीबी दोस्त हैं लेकिन आज हम आपको नेहा ककड के उन चुनिंदा बेस्ट फ्रेंड से रूबरू करवाने वाले हैं जो हर सुख और दुख में इनके साथ खड़े रहते हैं और उनके साथ इनकी यारियां भी काफी चर्चित रही हैं तो फिर चलिए मिलते हैं नेहा ककड के इनही चुनिंदा बेस्ट फ्रेंड से नमबर एक उर्वशी डोलकिया जी हाँ सही सोच रही है आप उर्वशी डोलकिया वही है जो छोटे परदे पर कसोटे जिंदिगी के सीरियल में कुमॉलिका का किरदान निभा कर फेमस हुई हैं बता दे कि उर्वशी डोलकिया नेहा ककड की बहुत करीबी दोस्त हैं करीबी दोस्त ही नहीं बलकि उनकी बड़ी बहन भी कही जाती हैं जो कि पिछले काफी सालों से नेहा ककड के साथ अपना काफी टाइम स्पेंट करती हैं साथी इन्हें हाली में नेहा ककड के शादी में निहा ककड के ड्राइवर के तोर पर भी देखा जा चुका है जिन्होंने निहा के शादी में उन्हें गुर्दवारे तक ड्रॉप किया और उनके शादी में खूब मस्ती मजाग भी किया नमबर दो उर्वशीर रौतेला इस लिस्ट के दूसरी कड़ी में नाम शुमार है गॉर्जिस आक्डरस उर्वशीर रौतेला का जो कि निहा ककड और रोहन प्रेट सिंग की शादी के हर मौके पर उनके साथ दिखाई दी है और इन्होंने उनकी शादी को काफी शानदार बन आने में अहम भूमी का निभाई है बता दें कि निहा ककड और उर्वशीर रौतेला के दोस्ती यूँ तो फिल्म इंडस्ट्री में आने के बाद से ही शुरू हुई है लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ इतना अच्छा बॉंड शेयर करते हैं कि लगता है कि दोनों एक भी साफतोर पर देखने को मिला नमबर तीन रूबिना दिलाएक जिहां इस लिस्ट में तीसरी कड़ी में नाम शुमार है अभिनेतरी रूबिना दिलाएक का रूबिना दिलाएक जो कि छोटे परदे की संसकारी बहू भी कही जाती है ये निहा ककर की सबसे करीबी दोस्त क रही जाती है जिन्होंने अपने आक्टिंग करियर के शुरुवाती दोर में एक दूसरे का काफी साथ दिया है साथ ही रूबिना दिलाएक निहा के हर सुक्तुक में उनके साथ खड़ी रही है बिल्कुल एक साई की तरह इसलिए तो ये खुबसूरत फ्रेंडशेप हमें स जुड़े ऐसी ही और धमाकेदार खबरों को देखने के लिए आप हमारी चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें